मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में प्रश्नावली नौ दशमलव छह का बेसिक सबसे पहले आपको पढ़ लेना है, उसके बाद प्रश्नों को हल करना है। और पिछली तीन क्लास में प्रश्नावली नौ दशमलव पांच कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर आप लोगों ने कंप्लीट नहीं की है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। और इस क्लास में प्रश्नावली नौ दशमलव छह का बेसिक पढ़ाएंगे। तो अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो इंतजार खत्म हुआ, उड़ाते हैं प्रश्नावली नौ दशमलव छह के बेसिक का गर्दा। तो जय महाकाल, जल्दी लग जाए सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। पेपर में नहीं बवाल होगा जब तक है मानव सर। इस क्लास में तीसरी विधि कंप्लीट करवाएंगे रैखिक अवकल समीकरण, और पहली विधि प्रश्नावली नौ दशमलव चार में कंप्लीट करवाई चरों को पृथक करने की विधि, और दूसरी विधि प्रश्नावली नौ दशमलव पांच में कंप्लीट करवाई समघातीय अवकल समीकरण। और जिस बच्चे ने पहली और दूसरी विधि कंप्लीट नहीं की है प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, कंप्लीट कर लेना। और इस क्लास में तीसरी विधि कंप्लीट करवाएंगे रैखिक अवकल समीकरण। तो यहाँ पे आप लोग लिख लो विधि तीन और ब्रैकेट में लिख लेना है रैखिक अवकल समीकरण। सबसे पहले आपको यही लिख लेना है विधि तीन ब्रैकेट में रैखिक अवकल समीकरण। तो रैखिक अवकल समीकरण के दो रूप होते हैं, दोनों ही रूप हम आपको बता देंगे। प्रश्नावली नौ दशमलव छह के प्रश्न आप लोग इजीली हल कर सकते हो। तो यहां पे लिख लो रैखिक अवकल समीकरण के दो रूप होते हैं, इतना आपको लिख लेना है। और यहां पर आपको पहला नंबर डाल लेना है, क्योंकि यहां पर बताया गया है दो रूप होते हैं रैखिक अवकल समीकरण के। तो पहला रूप आपको बताएंगे, लेकिन आपको प्रथम कोटि और प्रथम घात का अवकल समीकरण यहां पे लेना है। तो यहां पे लिख लो प्रथम कोटि और प्रथम घात का। नंबर एक में आपको लिख लेना है प्रथम कोटि और प्रथम घात का अवकल समीकरण।
तो यहां पर हम लिख लेते हैं d y upon d x plus का पी वाई बराबर क्यू। ये जो अवकल समीकरण आपको दिख रहा है, इसी अवकल समीकरण को बोलते हैं रैखिक अवकल समीकरण। तो रैखिक अवकल समीकरण में कुछ पद फिक्स होते हैं, उसकी जानकारी हम आपको बता देते हैं। जैसे यहां पर आपको y दिख रहा है और यहां पर y दिख रहा है। जब आपको एक कोटि और एक घात का अवकल समीकरण मिलेगा प्रश्नावली नौ दशमलव छह में, तब आपको उस अवकल समीकरण को इस रूप में चेंज करना है, तो दो जगह y आपको रखना है, या फिर इस रूप में आपको बना बनाया मिल जाएगा, तब आपको देखना है कि दो जगह y है या नहीं है। तो यही फिक्स है, यहाँ पे बता देते हैं, यहाँ पे लिख भी देते हैं, दो जगह ही आपको y रखना है या फिर मिलेगा। इतना आपको कहीं ना कहीं ये लिख लेना है। दो जगह ही आपको y रखना है। रखने का मतलब ये है, जब अवकल समीकरण को इस रूप में चेंज करोगे तब आपको रखना है दो जगह y। आगे लिखा है या फिर मिलेगा, या फिर मिलेगा, इसका मीन्स ये है जब आपको अवकल समीकरण का रूप यही मिल जाएगा तब आपको y मिल जाएगा। अब यहां पर बात करेंगे dy upon D x की, तो यहां पर जो लिखा है वही आपको यहां पे लिखना है, लेकिन गुणांक के लिए लिखना है। तो यहां पे फिक्स ये भी है कि dy upon D x का गुणांक आपको वन रखना है या फिर मिलेगा। ये भी कहीं ना कहीं लिख लेना है। रखना है, जब बनाओगे अवकल समीकरण को इस रूप में तब आपको बाई वन रखना है गुणांक। जब बना बनाया मिल जाएगा अवकल समीकरण इस रूप में तब आपको वन मिलेगा गुणांक। ये जानकारी है, ये फिक्स है, इसको आप समझ लेना है। अब बात करेंगे P और Q की, ये भी फिक्स है। तो यहां पर देख लो, जहां P व Q x के फलन हैं। भाई P व Q किसके फलन है, x के फलन है। अब मेरे भाई आप कहोगे कि सर नहीं समझ में आया, हम आपको बताते हैं। जैसे P और Q की बात करेगा तो या तो x मिलेगा या फिर x sin x मिलेगा या फिर x tan inverse x मिलेगा इत्यादि। इस प्रकार के फलन आपको मिलेंगे P और Q के। अब आपको समझ में आ गई ये लाइन जो हमने यहाँ पे लिखी, P व Q x के फलन है। P मिलेगा या तो x या फिर sin x या फिर x tan inverse x, ऐसा जैसा P बताया वैसा ही सेम टू सेम Q के लिए। इसको हम रफ करेंगे, इसको लिखना नहीं है, इसको समझना है, जो लिखना है वो यहाँ पे लिखा है। अब बात करेंगे समाकलन गुणक की। इतनी जानकारी होने के बाद में आपको समाकलन गुणक और निकालना है, तो लिखना पड़ेगा यहाँ पे समाकलन गुणक। अब मेरे भाई आप कहोगे कि सर ये समाकलन गुणक क्या है, इंग्लिश में बता देते हैं इंटीग्रल फैक्टर। यहाँ पे क्या इंग्लिश में लिखा है इंटीग्रल फैक्टर, क्यों लिखा है रीजन भी बता देते हैं। जैसे समाकलन गुणक निकालोगे तो आपको I F लिखना पड़ेगा शॉर्ट में, ये हिंदी नहीं लिखना पड़ेगी। यहाँ पे समाकलन गुणक हिंदी लिखोगे टाइम ज्यादा लगेगा, तो शॉर्ट में किताब वाले ने भी लिखा है I F. अब ये आई कहां से आया है, यहां से आया है, इंटीग्रल से आई आ गया और फैक्टर से एफ आ गया, तो इसका मीन्स है समाकलन गुणक। अब निकालोगे कैसे, ई की घात में समाकलन करना है, किसका करना है? अगर देखा जाए मैचिंग मैचिंग बताते हैं, अगर देखा जाए नीचे देखो dx है तो इससे पहचान लेना, अगर नीचे dx है तब आपको p का x के सापेक्ष समाकलन कर देना है, ये मैचिंग है, इतना ध्यान रखना है। ऐसे करके आपको समाकलन गुणक ज्ञात कर लेना है। अब एक फार्मूला याद करना है, व्यापक हल के लिए फार्मूला, तो यहां पे लिख देते हैं व्यापक हल। अब यहां पर मैचिंग आपको देखना है, जैसे हमने क्या बताया है, दो जगह बाई मिलेगा या फिर रखना है, तो फार्मूला भी बाई से स्टार्ट होगा। इंटीग्रल फैक्टर में हमने ये बताया नीचे से मैच करो, अगर dx है तो p का x के सापेक्ष समाकलन कर लेते हैं, I F निकल आता है। लेकिन जो व्यापक हल के लिए फार्मूला बनाया गया है वो यहां से मैचिंग करना है। अगर बाई बाई है तो y से फार्मूला स्टार्ट होगा, y I F बराबर y का I am में इंटू करना है, लेकिन फार्मूला y से स्टार्ट होगा। और यहाँ पे देखो q का I am में इंटू करना है। अब जो भी यहाँ पे बचेगा उसका क्या करेंगे, x के सापेक्ष ही समाकलन करना है, जैसे यहाँ पर I am में हुआ है। नीचे देख लेना है, dx है तो x के सापेक्ष ही समाकलन करना है, चाहे यहाँ पे करो चाहे यहाँ पे करो, लेकिन यहाँ पे y y है तो फार्मूला y से स्टार्ट होगा। फिर इसके बाद आपको पता है समाकलन होने के बाद समाकलन नियतांक जोड़ा जाता है, तभी तो बोलते हैं व्यापक हल। वक्र के समीकरण की आंसर सीट में स्वयं अचर जरूर मिलेगा, तो उसी को बोलते हैं व्यापक हल। तो आपको क्या क्या याद करना है हम आपको बताते हैं। ये रैखिक अवकल समीकरण का रूप याद रखना, समाकलन गुणक याद रखना और ये फार्मूला याद कर लेना है। ये ये और ये इसको रट लेना है। प्रश्नावली नौ दशमलव छह के प्रश्न लाएंगे और गर्दा उड़ा देंगे। इसका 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 यूज है और किसी का नहीं है। पहला आपको समझ में आ गया, क्योंकि रैखिक अवकल समीकरण के दो रूप होते हैं, पहला आपको समझा दिया, ठीक है। अब पहला आपने समझ लिया, थोड़ा कॉमन है, ज्यादा नहीं कॉमन है, थोड़ा कॉमन है दूसरे वाले रूप में। देखो कैसे, जहां जहां हम चेंजिंग करेंगे उसको समझना है। जैसे यहां पे dy upon D x है, यहां पर दूसरे रूप में dx ऊपर होगा, dy नीचे होगा, यहां पर x होगा, ठीक है, इतनी चेंजिंग होगी। और यहां पर y लिखा है तो यहां पर x लिख देते हैं, सेम टू सेम वही है पहला ही रूप, लेकिन कुछ चेंजिंग है। क्या चेंजिंग है? चर x और y की चेंजिंग है। और यहां पर भी dx upon dy, गुणांक जब भी देखना dx upon dy का देखना है। अब समाकलन गुणक की बात करेंगे और p व q की बात करेंगे। यहां पर p व q जो है y के फलन होंगे। अब आ जाओ, समाकलन किसके सापेक्ष करोगे, नीचे क्या है dy है, तो y के सापेक्ष समाकलन करना है, I F जब निकालना है। और फार्मूला कहां से स्टार्ट होगा, ऊपर जो है x x दिख रहा है तो फार्मूला भी x से स्टार्ट होगा। x का I am में इंटू करना है बराबर q का I am में इंटू करना है, और समाकलन किसके सापेक्ष करना है, y के सापेक्ष करना है, क्योंकि नीचे मैचिंग मैचिंग हमने आपको बता दी। समाकलन y के सापेक्ष करना है, फार्मूला x से स्टार्ट होगा। ये ट्रिक आपको सीख लेना है, कभी नहीं भूलोगे, ये गारंटी है मेरी। जैसा बता दें वैसा तैयार करो, कभी नहीं भूलोगे। जब हम नहीं भूलते हैं और आप लोग हमसे पढ़ रहे हो तो हम भूलने नहीं देंगे। बच्चे कहते हैं कमेंट करके सर भूल जाते हैं, भूलने की बीमारी हर व्यक्ति में है, लेकिन कुछ भूलते हैं कुछ नहीं भूलते हैं। जैसे हमने आपको बताया ऐसे तैयार करो कभी नहीं भूलोगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो आपने दोनों रूप सीख लिए, लेकिन अभी यूज नहीं सीखा है आपने, यूज अभी नहीं सीखा। एक उदाहरण लेंगे पहले रूप का और दूसरा उदाहरण लेंगे दूसरे रूप का, तब आपको क्लियर होगा। इसको हम रफ करेंगे। अब उदाहरण की बात करेंगे, पहले हम इसको रफ कर देते हैं। रफ करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दो। सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दें। कुछ स्टूडेंट करते हैं लाइक वीडियो, कुछ नहीं करते हैं। मेरे ये नहीं समझ में आ रहा है, आपको जब मेरी पढ़ाई अच्छी लग रही है तो वीडियो लाइक करने में क्या हुआ, वीडियो लाइक कर दो। और अगर नए बच्चे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। गर्दा यहां पर उड़ रहा है और गर्दा maths by manav sir, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। गर्दा वहां पर भी उड़ रहा है। सभी स्टूडेंट maths by manav sir उस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, मजा आएगा इस क्लास में। तो उदाहरण यहाँ पे हम ले लेते हैं। पहला, हम यहाँ पर एक अवकल समीकरण लेंगे, ठीक है। तो आपको मिलेगा, ऐसी बात नहीं है कि आपको ना मिले, अपने पास से नहीं लेना है, आपको मिलेगा प्रश्नावली नौ दशमलव छह में। तो यहाँ पर हम लिख लिख देते हैं, दिया गया अवकल समीकरण। देख लो यहाँ पे x log x into d y upon d x plus का y बराबर x log x, यहाँ पे टू लिख देते हैं इंटू में, ठीक है। जैसे ये आपको मिल गया। अब आपके पास दो रूप है, पहला रूप है d y upon d x plus का पी वाई बराबर क्यू। दूसरा जो रूप है रैखिक अवकल समीकरण का d x upon d y plus का पी एक्स बराबर क्यू। अब देखना है इसमें से कौन सा फिट बैठेगा, ये देखना है। आपको दिख रहा होगा भाई d y upon d x दिख रहा है, दिख रहा है, यहाँ पे बाई है, यहाँ पे बाई है। हमने आपको बताया अगर ये वाला फिट बैठेगा रैखिक अवकल समीकरण तो दो जगह बाई होना चाहिए पूरे अवकल समीकरण में। अगर ये वाला फिट बैठेगा दूसरा रूप रैखिक अवकल समीकरण का, तो यहाँ पर एक्स एक्स है, दो जगह एक्स होना चाहिए, तो ये वाला बैठेगा। तो पहले हम ये वाला देख रहे हैं, बाई दो जगह है, तो देखो यहाँ पे बाई दो जगह है, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। कहने मतलब है ये क्या है, अवकल संकारक है। तो यहाँ पर बाई देखना है, एक दूसरे पद में देखना है बाई, तो दो बाई मिल गई हैं, तो ये फिट बैठेगा। अब आप कहोगे कि सर ये वाला चेक कर लो, तो ये वाला भी चेक कर लेते हैं, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स है, दो जगह एक्स होना चाहिए।
आपको पता है इसे हम पलट भी सकते हैं व्युत्क्रम, जब dy upon D x का मान निकालेंगे पलट देंगे तो x यहाँ पे देखो, अब दो जगह x होना चाहिए, एक यहाँ पे मिल गया और एक कहाँ मिल गया, देखो यहाँ पर एक मिला एक यहाँ पे मिला, कहने मतलब है कितने मिल गए, एक दो तीन मिल गए। तो ये नहीं फिट बैठेगा, दूसरा रूप पहला बैठ जाएगा। देखो कैसे, हमने आपको बताया नौ दशमलव चार प्रश्नावली में, नौ दशमलव पांच प्रश्नावली में। सबसे पहले आपको dy upon D x निकाल लेना है, यही बताया, ठीक है। लेकिन यहां पर आपको dy upon D x का मान निकालना भी है, नहीं भी निकालना, आपकी मर्जी है, क्योंकि जब फिट बैठ रहा है तो हम dy upon D x के पास में एक पद वो रखेंगे जिसमें y है, और आपको पता है इसका गुणांक भी हमें कितना चाहिए होता है, वन चाहिए होता है। तो आपको क्या करना है, भाग लगा देना है। किससे भाग लगाना है, x log x से लगा देना है भाग। प्रत्येक पद में x log x से भाग देने पर, क्यों दे रहे हैं भाग, क्योंकि आपको पता है कि हमें गुणांक इसका वन चाहिए, तो वन तभी मिलेगा जब भाग लगा दो, तो इसमें भाग लगाओ। तो मेरे प्यारे बच्चों इसको अलग रखेंगे, वन अपान लॉग एक्स इसको अलग रखेंगे, क्यों, क्योंकि ये जो बाई है जब मैचिंग करेंगे तो अलग रखना है आपको। जैसे dy upon D x हमने यही बताया, अगर ये फिट बैठेगा तो आपको बाई बाई मैच कर लेना है, ठीक है, और उसको अलग रखना है, जो भी है इनटू में है, क्यों, पी देखो पी किस में इनटू है, बाई में, तो बाई अलग रखना है और इनटू में जो है वो अलग रखना है। यहाँ पर भाग भाग लगाओ, प्रत्येक पद में लगेगा ना two log x upon x log x. अब काट लो लॉग एक्स से लॉग एक्स, समझ में आ रहा होगा कि कैसे आपको रैखिक अवकल समीकरण बनाना है। तो यहाँ पर हमें गुणांक मिल गया d y upon d x, यहाँ पे देख लो one upon x log x into में वाई बराबर यहाँ पे आएगा टू अपान एक्स। अब आपको p और q निकालना है, तुलना करनी है, किससे करनी है तुलना, यहाँ पे आ जाओ d y upon d x plus p y बराबर क्यू, इससे करनी है तुलना। तो तुलना d y upon d x plus का पी वाई बराबर क्यू से करने पर, उसी से तुलना करनी है, उसी से तुलना कर, करनी है जिसके रूप में ये अवकल समीकरण आपने बनाया है। तो इसके रूप में अवकल समीकरण बनाया है ये वाला, तो इसी से तुलना करना है नंबर एक से। तो यहां पर अगर देखा जाए ये तो सेम है, यहाँ पे तो पी वाई है, यहाँ पर क्या है one upon x log x into y, तो पी बराबर यहाँ से कितना मिल जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, one upon x into log x. अब क्यू देख लो यहाँ पे दो बटे एक्स, और हमने आपको बताया कि पी और क्यू किसके फलन होते हैं, एक्स के, यही बताया था रूल में। तो देख लो पी जो है One upon x log x फलन मिल गया x के पदों में, q जो है टू अपान एक्स के पदों में मिल गया। तो यहाँ पे कहीं बाई नजर आ रहा नहीं आएगा, बाई केवल दो ही जगह होगी, अदर एक्स मिलेगा। तो ये आपको समझना है, ये मैचिंग मैचिंग, ठीक है। अब आपको क्या करना है आपको पता है, हमें क्या निकालना होता है, I F निकालना होता है। तो इस तरफ देखो समाकलन गुणक, इसका मान हमें निकालना है। ई की घात में आपको समाकलन करना है किसके सापेक्ष, नीचे देख लो dx है तो x के सापेक्ष समाकलन करना है किसका, p का। तो p देख लो मेरे प्यारे बच्चों, ई की घात में आपको लिखना one upon x log x, ये लिखना है और यहाँ पे dx। अब बात करेंगे, इसको ऊपर ले लो तो डायरेक्ट भी हो जाएगा। देखो कैसे हम आपको बताते हैं, जैसे वन अपान एक्स ऊपर ले लिया और लॉग एक्स, क्योंकि एक रूल है ना मेरे पास, कौन सा रूल है यहाँ पे देख लो, सात दशमलव दो में एक फार्मूला है f dash x upon f x की होल घात एक के लिए फार्मूला है, क्योंकि प्रतिस्थापन विधि से हम नहीं लगाएंगे, ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इस फार्मूले का यूज करके समाकलन कर देना है। Log mod f x plus c, ये फार्मूला पढ़ा है ना, तो इसका यूज होगा। इसका अगर अपकलन करेंगे, अगर अंश का मिलता है तो लॉग के बाद में इसको लिख देना है, ये बताता है। इसको हम रफ करेंगे, इतनी जानकारी आपको होना चाहिए। आप कल समीकरण पढ़ रहे हो तो पार्ट सात का रिवीजन होना चाहिए। तो एक ही घात में आपको लॉग लॉग एक्स लिख देना है, ठीक है। यहाँ पे सी नहीं जोड़ा जाएगा, इतना ध्यान रखना है। समाकलन होने के बाद सी नहीं जोड़ा जाएगा। अब आपको पता है, हम कई क्लास पीछे हमने ये बताया था, ई की घात में अगर लॉग एफ एक्स है तो बराबर में आपको एफ एक्स लिख देना है, ठीक है। और दूसरे में अगर माइनस का एफ एक्स मिल जाए ई की घात में तो बराबर वन अपान एफ एक्स लिख देना है। ये कहीं ना कहीं आपको नोट कर लेना है, इसकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, इसकी जरूरत पड़ेगी हंड्रेड परसेंट। तो ई की घात लॉग एफ एक्स बराबर एफ एक्स लिख देना है, ई की घात माइनस लॉग एफ एक्स बराबर वन अपान एफ एक्स लिख देना है। अब बात करेंगे यहाँ पर जैसे मोड है तो यहाँ पर मापांक नहीं लेना है, यहाँ पर मापांक नहीं लेना है। अगर ले लिया कोई बात नहीं है, जब आप ई की घात लॉग हटाओगे, जब इसको अलग लिखोगे तो आपको पता है मापांक हटा के लिखा जाता है। जैसे आपने रूल पढ़ा है ना कि फार्मूले जो भी होते हैं वो मोड में होते हैं। चलो भाई यहाँ पे हम मापांक कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे क्या कर लेते हैं मापांक, तो यहाँ पर भी फार्मूले में भी मापांक कर लो, लेकिन जब बराबर में लिखोगे तो मापांक हटा के लिखना है, इतना ध्यान रखना है, मापांक हटा के लिखना है। तो बराबर में आपको यहाँ पे मापांक हटा के लिख देना है, तो कि क्या मिलेगा, लॉग एक्स मिल जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि ई की घात लॉग ये चला जाएगा, ये केवल लिखना है। जब आंसर शीट रखोगे तो मापांक हटा के रखना है, इतना ध्यान रखना है। इसको हम रफ करेंगे। अब हम किसका यूज करेंगे, फार्मूले का यूज करेंगे। जो फार्मूला है ना y से स्टार्ट होगा, और y से क्यों स्टार्ट होगा, क्यों? क्योंकि आपको पता है पहला जो है ना रैखिक अवकल समीकरण, अगर आपने मैच किया है किससे, y y है ना, तो y से ही फार्मूला स्टार्ट होगा व्यापक हल के लिए। तो व्यापक यहाँ पे हल लिखना है, y I F बराबर में क्यू I F और यहाँ पे क्या लिख दो, डी एक्स लिख दो। y I F का मान कितना निकला है, लॉग एक्स निकला है, ठीक है। अब बराबर में क्यू देख लो कितना है आपके पास, ये देख लो टू अपॉन एक्स, यही है, ठीक है। I F का मान देख लो, इंटीग्रल फैक्टर लॉग एक्स और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब रफ कर देते हैं, इतना आपको नोट कर लेना है। अब निकलेगा व्यापक हल निकलेगा, वक्र का समीकरण तो निकलेगा, आंसर शीट तो निकलेगी, लेकिन व्यापक हल में तो यहाँ पर समाकलन कैसे करोगे, हमने आपको बताया। पहले दो आगे कर लो, लॉग एक्स अपॉन एक्स कर लो और यहाँ पे डी एक्स। अब प्रतिस्थापन विधि का यूज करेंगे, सात दशमलव दो में प्रतिस्थापन विधि, ये विधि कब यूज होती है, जब t मानते हैं फलन को। तो अगर हम लॉग एक्स को t मान लें तो नीचे वाला क्या होगा बताइए, मैच हो जाएगा ना। तो यहाँ पे लिख लो, जब मैच हो जाएगा नीचे वाला x, तो प्रतिस्थापन विधि से आपको मानना है t। किसको मानना है मेरे भाई, लॉग एक्स को मानना है t। तो लॉग एक्स बराबर t। अब अवकलन करो one upon x log x का इस तरफ डी एक्स बराबर में डी टी, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। और ये y into log x के बराबर है, ठीक है, ठीक है, y into log x के बराबर आपको ये लिखना है दो, ये तो मैच हो गया one upon x d x d t, यहाँ पे लिख लो डी टी, और log x को क्या माना t। दो मान रखना पड़ते हैं जब प्रतिस्थापन विधि यूज करते हैं, ये जानकारी आपको पहले है तो दिक्कत नहीं आएगी। अब इसके बाद में आपको समाकलन कर देना है, देखो बराबर के उस तरफ y log x I T D रखना है, समाकलन इस तरफ कर रहे हो। बताओ मेरे प्यारे बच्चों, t का समाकलन टी स्क्वायर अपान टू, अब c को जोड़ दो, दो से दो काट दो, और आपको पता है कि हमने t किसको माना है, log x को माना है, log x वहां पे रख दो t के स्थान पे, log x का होल स्क्वायर प्लस सी। ये आंसर शीट निकली है। वक्र का तो समीकरण निकला है, लेकिन पता है व्यापक हल में निकला है, इसको नोट कर लो। अब एक हम और उदाहरण लेंगे और फिर आपको चेक करना है पहला रैखिक अवकल समीकरण फिट बैठेगा या फिर दूसरा फिट बैठेगा। इसको हम रफ करेंगे, ये नोट कर लेना है। पहला उदाहरण हमने आपको लगवा दिया और पहली जो रैखिक अवकल समीकरण है ना उसका यूज बता दिया कैसे करना है। प्रश्न का गर्दा उड़ा सकते हो आप मेरे भाई, पहले इसको समझ लेना है। अब देखो यहाँ पे नंबर दो डालो उदाहरण में, ठीक है। तो यहाँ पे एक हम लिख देते हैं दिया गया अवकल समीकरण, एक कोटि एक घात का ही मिलेगा। मार्कर उठा लेते हैं, भाई गिर गया। दिया गया अवकल समीकरण, तो आपको यहाँ पे लिख लेना है टेन इनवर्स y minus का x और यहाँ पे dy बराबर वन प्लस का वाई स्क्वायर यहाँ पे डी एक्स। अब बताओ कौन सा फिट बैठेगा? जैसे अगर ये पहला फिट बैठेगा वहां पे तो y दो जगह होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे dy है, d के पास y है, यहाँ पे y, यहाँ पे y ज्यादा है, मतलब दो से ज्यादा है। देखो एक दो तीन, तो ये नहीं फिट बैठेगा। अब देखो जब ये फिट नहीं बैठेगा तो हंड्रेड परसेंट ये फिट बैठ जाएगा। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पर x x देखना है दो जगह, तो दो जगह देखो यहाँ पे x है और d के पास में x है, तो ये फिट बैठ जाएगी कौन सी, दूसरी वाली रैखिक अवकल समीकरण। तो सबसे पहले आपको निकालना क्या है, आपको पता है यहाँ पे dx upon D Y निकालना है, तो dy नीचे भेज भेज देंगे, तो लिखो कैसे, dx upon D Y ऐसे लिखना है। इसे नीचे भेज दिया dx के और इसको इसके नीचे भेजना है, तो tan inverse y minus x upon one plus का वाई स्क्वायर। इतनी जानकारी आपको है। दूसरी रैखिक अवकल समीकरण यहाँ पे फिट बैठ गया। अब आपको पता है यहाँ पे x है, एक और हमें चाहिए, कहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा, लेकिन यहाँ पर ये पद ज्वाइंट है, इसको अलग अलग करना है। कैसे करोगे, लघुत्तम वापस दे दो तब इस वाले x को अलग कर सकते हो, ठीक है। X upon one plus y square अब हो गया अलग। अब आपको पता है मेरे प्यारे बच्चों, जैसे dx upon D Y है यहाँ पे, अब आपको पता है ये x दिख रहा है, इसी इसी पद को पक्षांतर करके लाना है, इसको नहीं लाना है, क्योंकि यहाँ पे x है तो x अंश में देखना है किस पद में है, पहले में नहीं है, इसको पक्षांतर नहीं करेंगे, दूसरे में इसको पक्षांतर करेंगे, ठीक है। ये ऐसे करके आपको देख लेना, वही पद पक्षांतर करना है जिस पद में अंश में x हो, यहां से मैच किया तो ये मिला, तो ये आ गया इस तरफ, तो ऐसे आपको लिखना है, और बराबर में tan inverse y upon one plus y square. अब इसके बाद आपको समझ में आ गया होगा कि इस रूप की ये बन गई। अब तुलना कर लो, तुलना d x upon d y plus p, यहाँ पे क्या लिखना, पी एक्स लिखना है। हमने आपको ये बताया कि ये x जो है आपको अलग रखना है, यहाँ पे वन कर लो और यहाँ पे x कर लो। ये जानकारी हमने पहले उदाहरण बताई कि p का x में इंटू हुआ है तो x अलग रखना, one upon one plus y अलग रखना जब पक्षांतर करोगे। अब तुलना कर पाओगे q से करने पर। अब देखो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे अगर आपसे बेटा पूछा जाए p का मान, तो यहाँ से देख लो दूसरे पद से x x same है, जो अलग है उसी को बराबर लिखा जाता है। अब यहाँ पे q q देख लो मेरे प्यारे बच्चों बराबर में है तो बराबर में देख लो पूरा पूरा उठा लेना है, पूरा पूरा, तो tan inverse y upon one plus का वाई स्क्वायर ये मिल गया। अब कुछ नहीं करना है, समाकलन गुणक निकालना है, शॉर्ट में बोलते हैं I F बोलते हैं। तो I F बराबर समाकलन किसके सापेक्ष होगा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो भाई आपने तुलना की है ना, तुलना तुलना के ऊपर वाली लाइन देख लो, यहां पर देख लो भाई, यहाँ पे dy है तो आपको पता है हमें समाकलन किसके सापेक्ष करना है, dy मतलब y के सापेक्ष करना है p का। ऐसे समझ लेना, नीचे मैचिंग मैचिंग खेलते हैं। अब यहाँ पे p का मान रख लो, तो जब p का मान रखेंगे one upon one plus y square, मेरे प्यारे बच्चों ये तो फार्मूला है a square plus x square one upon a tan inverse x upon a, यही होता है। ए का मान ना रखो, डायरेक्ट रख लो टेन इनवर्स वाई, दिक्कत क्या है। ये आ गया I F. अब व्यापक हल के लिए एक फार्मूला बनाया गया, तो व्यापक हल के लिए फार्मूला बनाया गया, स्टार्टिंग कहाँ से करनी है, ऊपर देख लो यहाँ पे x है d के पास में, तो फार्मूला स्टार्ट कौन से चर से होगा, x चर से होगा, तो x into I F बराबर q I F और यहाँ पे dy, y के सापेक्ष यहाँ पर समाकलन हुआ और फार्मूले में भी होगा। समझ रहे हो जो बात हम बता रहे हैं। I F का मान देख लो क्या है, ई की घात टेन इनवर्स वाई, यही है, बराबर में क्यू का मान देख लो, क्यू है टेन इनवर्स वाई अपान में वन प्लस का वाई स्क्वायर इंटू में I F का मान रख लो, ई की घात में टेन इनवर्स वाई। अब आपको समाकलन करना है, मजा आएगा बराबर में समाकलन करना है, इसको हम रफ करेंगे, इतना आप लोग रोड नोट कर लो, रेपिड फायर। जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो हो जाएगा पेपर में बवाल, नहीं होगा बवाल जब तक है मानव सर। देख लो भाई यहाँ पे सबसे पहले आपको बराबर के मेरी तरफ आईटीडीज लिख लेना क्या है, x into tan inverse y, यही है ना बराबर। अब बराबर में देखो, बराबर में देखा तो भाई मेरे अंश का अंश में लिख लो, तो क्या है टेन इनवर्स वाई और इंटू में टेन इनवर्स ई की घात में लिखना है, ठीक है, अपान में वन प्लस वाई स्क्वायर और डी वाई। अब प्रतिस्थापन विधि का यूज करो, क्यों, tan inverse y tan inverse y अगर टी मान लिया जाए तो ये मैच हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लो प्रतिस्थापन विधि से जिस बच्चे ने पार्ट सात रिवीजन नहीं किया उसके प्रश्नावली नौ दशमलव चार, नौ दशमलव पांच और नौ दशमलव छह नहीं समझ में आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर समाकलन होता है। तो पार्ट सात रिवीजन कर लेना है तभी समाकलन कर सकते हो। तो मान लेते हैं हम टेन इनवर्स वाई को टी, तो इसका अवकलन करोगे one upon one plus y square, यहाँ पर डी वाई और इस तरफ बराबर के उस तरफ डी टी, ये मैच हो गया, हो गया मैच। अब आपको दो मान रखना है, जब प्रतिस्थापन विधि का यूज करते हो कितने मान रखना होते हैं, दो मान रखना होते हैं। बराबर के उस तरफ रखेंगे, बराबर के मेरी तरफ x into tan inverse y रख लो और बराबर में यहाँ पे टेन इनवर्स वाई है टी रख लो और ई की घात में टी रख लो और ये जो मैचिंग हुई है डी टी रख लो। भाई आईलेट का यूज होगा यहाँ पे, भाई सात दशमलव पहुंच गए छः में, सात दशमलव छः में पहुंच गए, आईलेट का यूज होगा भाई, आईलेट का कर लो। अब देखो कौन सा पहले मिला, इसको बोलेंगे ए और इसको बोलेंगे ई, तो ए ई, ए पहले ई बाद में, तो पहले इसको फर्स्ट इसको सेकंड। ए का मतलब जानते हो, बताइए, अलजेब्रिक फंक्शंस होता है बीजीय व्यंजक, तो ये एक्स वाले बहुपद वाले आपको इसमें मिल जाएंगे और ई का मतलब ई की घात में मिलेगा या तो ए की घात में मिलेगा। तो ठीक है, समझ में आ गया होगा। आप फर्स्ट को ऐसे रखेंगे, सेकंड का समाकलन माइनस फर्स्ट ब्रैकेट में अवकलन की आंसर शीट, सेकंड ब्रैकेट में समाकलन की आंसर शीट। तो फर्स्ट ब्रैकेट में पहले वाले फलन की आंसर शीट लिखो अवकलन करके वन, सेकंड वाले की यहाँ से देख लो समाकलन ही होता है तो यहाँ पे कर चुके हो वही यहाँ पे रख लेना है, और बराबर के मेरी तरफ x into tan inverse y यही चल रहा है, ठीक है, उसको हम रफ करेंगे। और लास्ट है ना ये उदाहरण समझ में आ रहा होगा जैसे हम आपको बता रहे हैं, जैसा यहाँ पर उदाहरण हल कर रहे हैं ना वैसे ही आपको गर्दा उड़ाना है प्रश्नावली का, प्रश्नावली नौ दशमलव छः का, x into tan inverse y बराबर मेरे प्यारे बच्चों t into T, देख लो यहाँ पे। अब यहाँ पर जो बचेगा वो बताइए क्या बचा, बताओ मेरे भाई, ई की घात टी बचा, तो ई की घात टी का ई की घात टी समाकलन कर लो होगा प्लस सी। अब टी का मान वापस रख लो, तो x into tan inverse y बराबर टी किसे माना था, टेन इनवर्स वाई को माना था, रखो जहां जहां टी है रख लो, ठीक है, यहाँ पर भी रख लो ई की घात टेन इनवर्स वाई प्लस का सी, कॉमन ले लो, कॉमन मिल रहा है, ई की घात टेन इनवर्स वाई बराबर ई की घात टेन इनवर्स वाई कॉमन मिला है, तो ब्रैकेट में क्या रहेगा, पहले पद में क्या बचेगा, टेन इनवर्स वाई बचेगा, दूसरे वाले पद में वन बचेगा प्लस सी। आंसर शीट यहीं पे छोड़ दो, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। अब एक नोट हम लिखा देते हैं, किताब की आंसर शीट, किताब की आंसर शीट ना आपको ना मैच करनी है, ना मैच करना, इतना सीख जाओ, क्योंकि हमने आपको बताया प्रश्नावली नौ दशमलव चार, नौ दशमलव पाँच, ये कहानी कहाँ से स्टार्ट हुई थी, प्रश्नावली नौ दशमलव चार से, नौ दशमलव पाँच से और नौ दशमलव छः से, ये तीन प्रश्नावली हैं। तो इन तीनों में आपको क्या करना है, आ, किताब की आंसर शीट ना मैच करना है, जितनी आ जाए उतनी छोड़ देना है, पूरे ही नंबर मिले, एक नंबर नहीं कटेगा, ये मेरा आपसे वादा है। तो यहाँ पर बेसिक हमने कंप्लीट करवा दिया है प्रश्नावली नौ दशमलव छः का। अब अगली क्लास में हम लाएंगे प्रश्नावली नौ दशमलव छः के प्रश्न, गर्दा उड़ाएंगे। तो जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। पेपर में नहीं बवाल होगा, वन बाय वन प्रश्न हो चाहे उदाहरण हो, गर्दा उड़ा ही देंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफी है, धन्यवाद।